अमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं थीन घंटे हलो हलो है स्वीडी मैं वही सोचू दो गंटे से तुमने मुझे फोन क्यों नहीं किया अरे तांके चुरो मेरी कहा नहीं नहीं में अपने क्यूँ उच्छे शोनु के टांके से कि चूँगी तो तुम्हें शोनु बुलतीयो ना तो दिल में कुचू-कुचू होता है क्या होता है तुम्हारे दिल में कुचू-कुचू हाँ? हाँ? अजी सर ये मेरा खबरी है इसे जरा में इंपॉर्टन इफेमिशन ले रहा हूँ तुम्हारा खबरी? में भी तो देखो ओ, स्नेहल पंकच, ये कौन सा खबरी है जिसके बारे में मुझे नहीं पता? अरे नहीं, मुझे नहीं तो सर मुझे नहीं मार्टरमोनिय वेबसाट में मिली थी सर अच्छी दूस्ती हो ही हमारी हलो अरे नहीं, ये पेडिस हो जाए क्या हो रहा है? कुछ नहीं सर तो इंपोर्डेंट काम दिया था, उसका क्या हुआ? एक मिरिट से हालो हाँ बेपी, सौरी थोड़ा काम आगया था अच्छा तुम पहुचे की नहीं होटल? होटल यहां मैं पूना तक भी नहीं पहुचे तुम होटल की बात कर रहे हो क्या? सुबा की निखली भी हो यार हाँ यार, पता नहीं मैं यह जीपेस ने मुझे कहां पहुचा दिया है मैं किसी कच्छी साड़क पर हूँ कच्छी साड़क पर क्यो जा रही हो? उसीदा हाईवे लो ना मैं हाईवे से ही जाने वाली थी पर जीपेस ने दिखाया कि हाईवे पर ट्राफिक है सो आई थौट शॉट कर ले लो पसड़ यार अधी तुम्हे काम करो वे रस्ते बेर कोई ना कोई होगा उससे रस्ता बूछ लो ना हाँ मैं किसी से पूछती हूँ हाँ एक मिनिट होल करना तू Okay Excuse me Excuse me क्या मुझे परता सकते हैं यह रोड हाईवे पर कनेक्ट होगी या नहीं? जी होगी कितना दूर है हां से? हाँ हलो स्लेल हलो सर क्या हो अपंगच स्लेल सर यह यह स्लेल की गाड़ी है सर क्या आप लोग CID किसी गाड़ी में आए होंगे और फिर स्नेहल को सी गाड़ी में ले गए सर यह लोग मेरे हाद में एक बार राद रहे तुमें जिन्दा नी चुरूँगा है उत ज़र राहू स्नेहल कि किसी किसाथ एक संदुष्मनी ख्रीगे सर सिर्भी साथी लड़गी थी सर उसकी किसी किसांंदुष्मनी नीती सर ट्ग odh श्र॑त उलभी डूड निकालेंगे यह स्नेहल स्नेहल का बाग पर्स यह ये लैप्टॉप जैसे कीमती चीज गाड़ी में है सर ये जुर्म लूट पार्ट के इरादे से तो नहीं हो कि हमें पातने आ रही है इस पूर कि यहाई तो फ्र हीं यहन रास्तेपर प्र क्यों आए मतलब यह रास्ता पूना तो नहीं जाता जी प्टि सचेव क्या भी बाट कर लिया जी प्यप्यस गलत पहपे ले ऐसे कैसे हो सकता। सर अच्छली क्या हो आप जीपियस ने हाइवे पर ट्राफिक जाम दिखा था इसलिए उसने ये दूसरा रस्ता ले लिया था मतनले कि इस नेल किसी बड़ी साज़ेश की शिकार हुई है अधारी को कुछ मिला कर मैं? कुछ नहीं मिला और ना ही मिलने की कुई कुछाईश है क्यों? ऐसा क्यों कह रही है? तुमको इस गाड़ी में से कुछ अजीब सी स्मेल आ रही है? आई ये चेमिकल जैसे कुछ गंत है एक्जाटली, केमिकल ये मुझरिम ने निकलने से पहले इस गाड़ी की अच्छे खासी सफाई की जिंबो को लुक्सी नाम की केमिकल के साथ अब इस गाड़ी में से ना तो कोई उंगली की निशान मिलेंगे और ना ही टीए ने काम कीजी प्रोफेशनल का है सर अगर खोनी प्रोफेशनल है तो उसे डूणने में बहुत वक्त लग जाएगा सर Pankaj, तुम्हे कुछ वक्क के लिए भोला हूगा के स्नेहल तुमारी दोस्त है एक CID officer की तरह सोचाँ राइट, सर स्नेहल के माँ डाइट, अँटी Pankaj, बटा कुछ पता चला अँटी, आप फिकर मत करिये सर हमारी पुरी टीम है अँटी, आम स्नेहल को ढून लेंगे सुबसुबस जब कर सा निक ली थी बहुत खुश थी ज़ आप इंटर्व्य के लिए जा रही थी न मैंने उसे कहा भी कि पुना जा रही हो तो ट्रेन में चली जाना मगर उसने मेरी बात महीं माने ये इसनेहल पुने जा रही है ये कौन कौन जानता था हम घरवालों को और उसके कुछ दोस्तों को पुने में कौन सी कंपनी में जा रही थी एक जॉब इंटर्वी देने? ओके टिक, वहां से किसी रोहित का उसे फोन आया था रोहित? आप लोग के अलावा ये रोहित जानता था किसने हल पुने आ रही है बसी इंफरमेशन मिल जाए सर, बहुत मदद हो जाएगी हेलो सब, मैं हू रोहित, इस कंपनी का एचाहर मनेजर रोहित, स्नीहल नाम की लड़की तुमारी कंपनी में आने वाली थी ना? जॉब इंटोव के लिए जॉब इंटोव इंटोव थी है? नहीं तो जहें? नहीं तो गार क्या मतलब है? यह इमेल आपकी कंपनी नहीं भेजा है न? यह तो हमारी कंपनी का इमेल एड्रेस ही नहीं है किसी ने नकली इमेल से शाहिद इने बेवकू बनाया क्या है सदोने कि अब तुम हमें बेवकू बना रहे है? सर यह देखिए मेरा कार्ड इसमें कंपनी का email ID साफ साफ लिखा हुआ है अगर आप चाहे तो मैं आपको अपनी कंपनी के बहुत से भी मिलवा सकता हूँ हमारी कंपनी की सभी पोजिशन्स फुल है और यहां पर किसी भी नौकरी के लिए को इंट्वी नहीं चल रहा है जिए स्नेहल के बारे में बात कुछ जानता है पंकरज जड़ा थंडे दिमाग से सोच कर बताओ किसी के साथ की दुष्मनी की नहीं से तरह याद कर बताओ कभी तो इसने बताया होगा ना कि उसका किसी के साथ जगडा हुआ होगा है याद करो देको यार । जड़की में ऐसा कोई इंसान नहीं है जिसका कभी म judgments नहीं जिसका कभी म होगे किसी से मनमुटाव नहीं वाओ यह जोटा मोटा जगड़ा हुगा यार किसी से जोटा मोटा जगड़ा उसके फ्रेंज के साथ वा होगा सर लेकिन एसी कोई बड़ी बात नहीं हुई सर कि उसे कोई उठा के ले जाए और सर निहल के घर पे किसी किडनेपर का फोन भी नही आया पैसे मांगने के दिए सर वो मिल्ल क्लास सामी से बिलॉं करती है सर और कोई पैसा मंगेगा तो वो लोग दे भी नहीं पाएंगे सर पंकश तुमने कहा कि जीपीएस ने उसे गलत राष्टे वे भीज दिया और जीपीएस पर उसे पता चला कि ट्राफिक जाम है एक्स्परेस वेपास है ना यह सर लेकिन सर ट्राफिक पुलीस वालों ने बताया कि हाईवेए पर कोई ट्राफिक जानकारी दी तो इसका मतलब ह है कि आशकर जिस तरह से कंप्यूटर, मोबाइल पोन और लाप टॉप होते है उसी तरह से जीपीएस को भी है किया सकता है हम इलकुल हो सकता है जा कोई अपराज इतनी प्लानिंग करता है कि उसके लिए तो जीपेस है करना है मामली बात है सर्फ इचले छे साथ माहिनों में कोच और ऐसे लोग है जो इस नहल की तरह गाएभू है इनको भी गाडी में से इनको भी गाडी में से किन्याप किया गया था और और केमिकल भी छिड़का गया था गाडियों के अंदर तक इसारा स्बूत मिठ जाए Oh my God क्या हो सर्फ आदी लुक अब तद मिली नहीं पंकाज ऐसे घबराव मत समझे स्नेल को हम धून कर लाएंगे उसे कुछ नहीं होने देंगे घबराव मत पुर्भी देखो क्राइम रंच कर इंस्पेक्टर समीर वो इस केस को हैंडल कर रहा है बुलाव से ब्यूरों में सर गाइब हुए सभी लोगों को एक ही तरीके से गाइब किया गया है पहले उन्हें नौकरी या किसी फ्री गिफ्ट का लालज देकर बुलाए गया फिर जीपीएस हैक करके उनको कार से उठाया गया उसके बाद वो केमिकल डाला गया ताकि कि किसी को कोई सुराग न मिल सक सर पिछले महीं ने कुछ ऐसा ही सुराग हात लगा था मुझे रोको साब यही रुको यही रुको किदर है वो सर उस स्पेड के नीचे क्या हुआ चलो नाई साब आप जाए अरे कबरा क्यों रहे हुआ हूँ ना तुम्हारे साथ नाई साब मुझे बहुत डर लगता है अच्छा वो जगय कहा है वो सब वहाँ पेड के नीचे लाँ मुझे दो क्यों है यही जगय है अहाँ साब कि कान primer वह वह आई is एयाय बर्म के अंद्धिन का साकरा आई यह size कम उहें पीकी जोगों में से एक की लाउच को तेजाब डलका तुनी तरह से जला दिया गया था यह आपको कैसे बता चला के मदने वाले लोग इन में से कोई एक है कोई और भी तो हो सकता है डेंटल रिकॉर्ड से यह साबित हो चुका है कि वो लाश विक्टिम नंबर फोर रिचा कुमार की है पर भाकी लोग जुगा है वे उनका क्या नहीं सर किसी का कुछ पता नहीं चला और रिचा के साथ जैसा हुआ है उसे देखकर यह लगता नहीं है कि उनमें से कोई भी जिन्दबचा होगा सर लोग सर श्मेल की नहीं बचा पंकच क्सलियल को ना घलेगिसे पंकज baik प्रडिवि ones घुटाSíोज एँ अजा इंट सर हो सकता है यह किसी सीरिड किलर का काम शायद नहीं पुर्णी लगता निए किसी सीरिड के लग काम है क्योंकि नॉर्मनी सीरियल कि यह पैटरन rooting एक definite pattern होती है, खोन करने की, जान देने की, यूनौ, नहीं, पता नहीं क्यों, बस सीरियल के दर नहीं लगता है, यह देखो, यह जो भी है, यह तो किसी को भी मार रहा है, पिर चाहिए वो लड़की हो, औरत हो, यह कोई मर्द हो, यह देखो, यह स्टूवंट है, यह कि नताशा की साथ जब ही हाथ साथ उसके साथ कुई बॉइफरेंड भी था उसका, कुल्दीन, कुल्दीन नाम है उसका, जी सर, मैंने उसे तीन बार पोच्टाच की, फिर, लेकिन कुछ खास जैनकारी नहीं मिले, कुल्दीन, सब मेरी ही गलती है, मुझे नताशा को उस द तब ही एक दिन अचानक उसे किसी बहुत बड़ी कंपनी से अच्छा जॉब ओफर आया, सर, एक मेरी, पैली नौकरी में नताशा को सालरी किते थी, सर, वीस हजार रुपे, और इस नौकरी में, एक लाख रुपे सालरी दी जारी है, तुम्हें कुछ अजीब नहीं लगा क कि अचानक कोई इतनी बड़ी नौकरी क्यों देगा, सर, अजीब तो लगा था सर, लेकिन हम लोगों ने सोचा, शायद इसे एक इसमत का खेल के थे, और मने अपनी गाड़ी उठाई, नाताशा को इंटर्व्यू ले चोड़ने चले, जेकोन से रास्ते पे आ गए हम, साथ किसा तो गाडे में, कुल्दीप, कुल्दीप, यार तुम से कितनी पर कहां है मैने, तुम गाया मत करो, कितना भी सुरगाते हो यार, अरे ऑबाधा, मैं गाना नहीं कहा रहा हूं, बूत्रों कि हम लोग कहां आ आगए है, ये रासता तो अभी देखा नहीं मैने, तुम एन आपके जीटीए सब्सक्राइब, वो अपना दिमाग मत लगा अरे यार, हम यकिनन गलत रास्ते पागए, मैं काम करता हूँ, प्यूटर लेता हूँ और जो रास्ता हमें पता वही से चलते हूँ Oh my God! अब क्या हुआ? अब क्या हुआ? अब क्या है? Oh no! यार तुनों टायर पंचर हो गए, एक होता तो बदल देता अब क्या करें यार? यहां टैक्सी हो तो कुछ ही मिलेगा विया विया विया, एक मिलेगा यह अजब क्या मैकनिक मिलेगा क्या है? यह न आगे है, दू किलिमेटर आगे पी है तई हाँ पंचर हो गए है? जो यहां, मुझे छोड़ो के नाता है? छोड़ो दूँगा यहां पिंपचास को लूँगा आरे शो ले लेना यार चलो अरे कुल्दीब तुम मुझे अपट चुड़ के जा रहे हो विपस यू गया और यू आया मुझे तुमारे साथ आना ही नहीं चाहिए था लग्यू जान तुम अंदर बेटो बाहर मन निकल ना मैं बस यू गया और यू आया चलो चलो इसने मुझे कहा भी था इसको अगला छोड़ के ला जाओ बै अश मिने इसकी बात सुल लियो थी इसके बाद रहिएड अशा यह अटर जया दाएरि भारी कश लिखती थी मेरा मतलब है रोज का दिन चरिया या फिर मीटिंग के शेडियूल्स डाइरी तो नहीं है लेकिन है लेप्टॉप सरूर जिसमें वो अपनी जरूरी चीजे लिखा करती थी लेगे जरो खोलो से पासवर 20-04-1987 ये नदाश है? हाल जी से ये वारदात हुई थी छे मार्च को देखना सेरा वारदात से पहले कहां गई थी वो उसको शेडील चेक करो सर्तीन मार्च को नताशा जेडी लाप गई थी बलड टेस्कराने सर एक अफते पहले सनेहल भी वहा गई थी जेडी लाप इतनी बोरिंग फिंम दिखाई तुमने मुझे, मालूम है, सरदर्द हो रहा है हौ, फिम कहीं से बोरिंग ने थी अरे इतनी बोरिंग थी, मुझे भूख लग रही है, चलो, कुछ खा लेते हम आपर और नहीं, मैं कुछ निखा सकती है, तुम खालो, मुझे ट्वैलास की फास्टिंग कनी है, कल मेरा ब्लॉड टेस्ट है ब्लॉड टेस्ट? क्या हो गया तुमको? रिलाक्स, इस जुस्ट ब्लॉड टेस्स, नॉमल रुटीन चेक अप अरे यार, तुम डरा देती यो ब्लॉड टेस्स अच्छा, ब्लेटेस्स से ब्लॉड टेस्स से दर गे, अगर मुझे कुछ हो गया तब क्या करोगे तुम? तुम दूसरी आजेगी ना? क्या? दूसरी? अरे ने कहा से आजागी? आफ यहां नी पादिस्टा एट अरे यहां मारूमात यहां मेरी पुछ ने ओना ची अ अ को साब जिसका शक्ता वही हुआ सबी विक्टिम्स ने गायव ने से थीक पहले ब्लक तस्कर वाय था उसी जेडिलाबस जीडी लैप से, चलो, एक कडी तो मिल गी, और सर, जिन लोगों को चुना गया था, उन्हें एक खास एमेल आया था, टेस्ट के कुछ दिन पहले, कैसा एमेल, सर, एमेल में लिखा हुआ था कि वो ये सारे टेस्ट पांच सु रुपे के अंदर कर सकते हैं, सर ऐसा एमेल तो स पांच सु रुपे के अंदर तो आजकर, एक टेस्ट भी मुश्किल से होता है, बड़ दरा देखू, क्या थेस्ट, हाँ, देख लेया, यार ये तो पूरी की पूरी लंबी चौडी लिस्ट है टेस्ट की, ये पांच सु रुपे मोह ही नहीं सकते हैं, कम से कम फंदरा बीस पांच सु रुपे लगेंगे, क्या बात कर रहा है, हाँ, तो फिर बहुत बड़ी गड़बडे साड़ के, इसका तो एक ही मकसुद हो सकता है, कि टेस्ट करना, और लोगों को चुलना, तंदुरस लोगों को चुलना, और फिरुमें अगवा करके, मार देना, पर क्यूं, आप लोगों को जरूर को जबालत फ्यामी है, पांच सु रुम में ये सारे पूच्स आही नहीं सकते हैं, गोई तो हम भी है, इतिने सारे टेस्ट पांच सुछ उपे में कैसे हो सकते हैं, ये लाब इतनी दयालुक ऐसे हो गई है के तने गम दामों में सारे टेस्क करनी आप जिनके नाम दे रहे हैं, वो लोग हमारे लेब में आये नहीं थे यह देखेगे, यह हमारे रेकॉर्ड्स अम जानते हो नहीं आथे, उनके घरवालों ने बताया कि तुमारे लाब से ओम टेक्निशन गयते उनके घर पे लट सैंपल लेने के लिए में जखणया को पुलाब वल लाँ आपको! यह लिस देखे बताएं, आप लोगों में से कौं इन लोगों के घर गया था! बलट सैंपल लेने के लिए मैं नहीं गया था, सर कोई नहीं लेना था कोई नहीं गया था तो ब्लट सैंपल अपने आप उनके घर से ओड़के यहां लाइब में आया था है यह खुसर खुसर करना बंद करिये जाजोल से वोलिये या फिर CID ब्यूरो चल के बात करें सर एक्चुली आप सही कह रहे हैं हम विप्टिम के घर नहीं कहते हैं बलकि बोलोग यहां आये थे टेस्स करवाने के लिए मगर उस दिन ही, जिस दिन आप कह रहे हैं, यह दिखिये, महीनों पहले आये थे, ब्लड टेस्स कराने के लिए, वो सारे रिपोर्ट्स के लिए नहीं, आदत सच तो आपने बोल दिया, आप पूरा सच बोल दीजी, क्या किया तुम लोगों ने इनके साथ? कह तो रहे हैं, कुछ नहीं किया है, जरूर किसी ने नखली इमेल बेजा है हमारे नाम से, मगर उस नखली इमेल भेजने वाले को यह कैसे पता चला है कि तुम्हारी लाब में कौन-कौन पेशिंस आए हैं ब्लड टेस्स करवाने के लिए, इसका मतलब कोई तो है यहां इस ल नहीं सर, कुछ भी कॉम्मन नहीं था, सब के ब्लड ग्रूप एक्दम अलग अलगते, कोई बीबारी भी नहीं थी मलब सब की सिया रच्छी थी, तो तुम्हारी पंकाच, एजब को गाड़ी में बिठाओ, जो रोले चले ले लेकिन मैंने कुछ नहीं किया है, सर, मैं सच कहता हूं, सर, मैं देगो ना हूं, सर, सर, मैंने भी कुछ नहीं किया, सर नहीं सर, इन में से तो कोई भी नहीं है जो उस दिन गर पे ब्लेट लेने के लिए था आपने ठीक से देखा, हाँ? पुरा यकीन है आपको कि इन में से कोई नहीं था नहीं सर, क्योंकि वो आदमी ने टूपी लगा रखी थी सर, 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 जेडी लैप्स के बाकी के इंपलोईस की कोणी निकाल ली है, जिन पर हमें शक है अच्छा, कौन को ने? एक नहीं सर, चार ऐसे लोगे जिन पर शक ही शक किया जा सकता है सर, सबसे पहला संतोष, इसकी बीवी आठ महेने से हॉस्पिडल में थी और इसके पास इलाज के पैसे नहीं थे पता नहीं, अचानाक इसकी कौन सी लोटरी लग गई कि इसने सारे पैसे देकर अपने बीवी का इलाज कर लिये चा, और सर, ये दूसरा जती ने आठ महने पहले जेडी लैब पे इसकी नोक्री लगे वी थी और ये सारे हाथ से शुरू हूए साथ महने पहले मतलब इसके नोक्री जॉइन करते ही ये सारे हाथ से शुरू हो गए बाकी दो? सार, सिद्धेश और मालिमी, इनकी सालरी अठरा और बीस हजार है मगर फिर भी पिछले छे महनों में ये दो फॉरें ट्रिप्स कर चुके है अच्छा संतो, यतिन, सिद्धेश और मालिमी लगता है फिर से जीडी लाफ जाना पड़ेगा हाँ मैं गया था यूरोप छुट्ट्या मनाने के लिए लेकिन वो पैसा किसी गलत काम से नहीं आया था मेरे चाचा मेरे लिए पच्छिस लाग रुपे छोड़ के गया था मालिनी जी आप भी यॉरोप घुमाई तो आपके लिए भी वसीयत ने कोई छोड़ गया था क्या कुछ? नहीं सार, तरहसल मैं सिद्धेश की साथ ही गई थी सिद्धेश के साथ? अच्छली मालिनी और मैं दूसरे से बहुत प्यार करते हूँ ओ, लव स्टोरी मैं अपनी बीवी का इलाज परवाया मगर कोई गड़त काम करके नहीं उसके जेवर वेच पर और तोर मेरा तो घर भी गिर भी पड़ा हुआ है अगर आप चाहें तो मैं उसके पेपर भी दिखा सकता हूँ आपको हाँ सर, संतोष तो सुबत से शाम तक ऑफिस में ही रहता है ये कब जाएगा किसी का बलड सांपल लेने और जातिन? जातिन तो बहुत कम ऑफिस आता है तब ही आता है जब कोई जरूरी काम हो अच्छा पर तब ही हमारा आद मी हो सकता है जातिन कहा मिलेगा हमारे काम के नियम तु पता है न तुम्हे सर मैं ये शेयर छोड़कर चला जाओगा सर मैं मैं देशे छोड़ दूँगा वो मुझे कभी ठोड़ने भाएंगे सर सर प्लीज सर जदिन अपना और हमारा वक्त परबाद मत करो जब जिसकी आख बंद होनी है तो वो तो होनी ही है समझे झाल झाल आज चोड़ जाओगा सर जाओव झाल झाल एक बना देटामा में ओड़ो देटा टाव देटामा है जटेंश लिए ढूàngा फॉजतेंश wnगद। ौणतर ड्राइब द्रृ अर्शब लृड़ारय प्रीफ फॉजतेंशने कूरे बहुते है मुआ पुम करतयों! है शाइद इस हाइड दिस से कुछ पता चल जाए बॉस मिर्क्री डेंथोनिल नाम के जहर से मारा है यह जदिया मिर्कृरिट इंथोने यह तो बही जहर है ना जो किसी के शरीर के अंदर चले जे तो पांच विनिट के अंदर-अंदर खतम हो जाता है अदमी आफर बहुत ही खतनाज है और यह जहर बहुत ही खुफिया तरीके से चिपा करके रखा गया था इसकी इस अंगुठी में बस यह इस अंगुठी में चिपा करके रखा यह देखो यह देखे हो यह चोटी से पिन इस सुई पर था हो जाया और यह इस अंगुठी में अब बस इस अंगुठी में ऐसे घुमाया जाए तो यह पिन कि महार निकलती है यह और जैसे यूसी इसके उली पे लगी देखते ही देखते ही पूरे शरीर में जहर फैल गया लेकिन सर जतिन अपने आपको मारे का क्यों प्रदी जतिन को पकड़े जाने का डर था एक बात तो पक्किया है कि जतिन अपने पॉस से जिसके लिए उसके कर रहा था उससे बहुत डरता था इतना डरता था कि जब इसे पता चला कि हम उसे पकड़ में आ रहे हैं तो इसने कुटकुशी कर ली ताकि इसके जरिया मुसके बहुत सबना पोंचे समझें यह मामला सिर्फ किड्नैपिंग और सीडेल किलिंग का मेरा बहुत बड़ा चक जिसमें कोई बड़ी गैंग इन्मॉल्ड है कोई बड़ी गैंग वो वो गैंग जिसकी निशानी है आख सर लैपटॉप में कुछ नहीं मिला सारी फाइल्स खुद बखुद डिलीट हो गई ऑटो डिलीशन के वज़े से और हाट डिस्क सर हाट डिस्क भी डैमेज होगी थी सर अगर एक लिए समने रिकवर कर लिये है था सर हुआ है हुआ है हुआ है इसने सो सौ से भी जाद हो नाम है सर स्नेहल के साथ और जितने भी लोग गायव होते सर सब उस लिस्ट में वगर सर किसी को भी कोई बीमारी नहीं है ज़रूर ये लिस्ट जतिन ने जीड़ी लैब में से चुरा कर अपने बॉस को देनी है पर कौन कौन हो सकता है इस लिस्ट में से जिसकी मौत का नंबर आदिया है कौन हो सकता है एक काम करो इसमें जितने भी नाम है जितने भी लोग इन सब को पून करो सतर करों को उनको बोलो उनकी जान को खत्रा है क्या अरे नहीं मैं मजाक नहीं कर रहे है वाके इसी एडी से बोल रहे है आपकी जान को खत्रा है इसलिए जब तक हम ना कहें आप प्लीज घर से बाहर मत निकलें क्या नोकरी का बूला हुआ थे मत जाना ऐडीश्या पर मैं तो निकल नहीं वाली हूँ नहीं घर से मत निकलना अलीश्या Tub ம & Annika अलीश्या अखल अलीश्या में आट मैं था अक क्या हुआ फृडी को बंद और है अब उसका फोन बंद आ रहा है सर अहो इस वक्त कोन आ गया अलिशा जी आप कोन C.I.D. मतलब मुझे जो मॉड्लिंग ओफर मिला था वो जूठा था वो लोग मुझे किड्नैप करने वाले थे पर अब जबरानी के कोई ज़रद नहीं है अलिशा अब इंट्रव्य के लिए जाएगी और उसे कुछ होगा भी नहीं नहीं सर मैं इंट्रव्य के लिए नहीं जाओंगी सर सर मुझे बहुत डला करहा है तुम नहीं जाओगी तो और जाएगा अलिशा बन गे झाल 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 एक्स्क्यूस्मी एक्चिली मैं रास्ता भटक गई हूँ वो जीपीएस में कुछ प्रॉब्लम है तो आप लोग मेरी मदद कर सकते हैं आपको जाना का है मैं मुझे यहां तक मैं भी बताते हैं झाल कि इस जॅ कि अ कॉ ारॉब कि आस में इसा हुआ है एक अश्रार एफ घर पठता है। कि अभूआ खर्ब करे अच्छार के देखने हैं। कि में इस प्राइब कर दागें। कि यह क्या कि अच्छा अली की अझाय कंची तो आफ रागा। प्लाड रूप कहा पे है, तेरी खबर को बहुत सी लेंगे हेलो बीड़फॉल मुझे दुन्री थी किया लो मैं आ किया तुमारे पस, हाँ चलो चलो प्लागने की कोशिश ब्यूटी विद ब्रेंस, हाँ क्या हुआ तुम्हों क्या मक्खी मारेते क्या रे वो तो अच्छे वो में टाइम पे आ गया तलाशिलो इसकी वरावर से क्या हुआ मो तुम्हों क्या री जाए को दीदे निकालो निकाल, इपना टाइम लगात्ते है एरतू, हाँ? ओए! क्या हो वा पाई? ट्रैकिंग डिवाइस तुम लोग ने टिक से चेकनी कहते करने और तू, हिरोईन, कौन है तू? तुम लोगो की मौत अच्छा? C.I.D. भागो! पुरवी? सर, सर उस तरफ भागा पुरवी? स्रेयाल! चलो, जल्दी! कोई है? भारा! भारा, जल्दी! क। अईये, बार आईये! अईये, जल्दी! सर भागा, समाएके. स्रेयाल! वां, स्रेयाल! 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 मुझे लगा मय यहां से और कभी नहीं कली नेपाऊँगी पगल तुम कही भी रोती ना ? मैं तुमेoni बच्चा की ले जाता तुम इतना पसंद करते हमंचे तसखिलों का मुझ्या तुमेन ढुट ढुटे पगल चलो चलो यहां से ज़दी चलो है एज़ बुआ कि बुआ आज तो आज आज अज़ा है इसरी आज़तानी से तुझे मरने नहीं देंगे बॉला बॉला वो क्या रधे रहाब चिसके क्याने पे कर रहे थे तुम्हें इसब हम जिसके लिए काम करते हैं, तुम उसके बारे में कभी चान नी सकते हैं उसके आखे तुमें देख सकती हैं, लेकिन तुम उसे कभी नी देख सकते हैं हम नहीं देख सकते हैं हाँ शरीर के पुर्जों के लिए, लिवर, किड्नी वो क्या है ना आजकल हर चिस ट्रांस्प्लेंट हो जाती ना क्या इंसान की शरीर की अंगों की थसकरी का इतना बड़ा वेभार चल रहा है हाँ जेडी लैब्स यसे और भी लैब्स है जहां से हम लोगों के डाटाबेस चुराते हैं और अनमे से सहिद मन लोगों को चूनते हैं ताके उनके और गंस बेच के करोड़ रुपे हम विदेशी से कमा सके किन विदेशी ओं को दुनिया बर के विदेशी एक खास वेब सैट पर आते हैं जहां पर इंसान के शरीर की अलग अलग पुर्जों की निलामी होती है एक बार पैसे हमारे अकॉन में आ जाए तो क्लाइन के ब्लड ग्रूप बले इंसान को हम धूंटे हैं उस लिस्ट मेसे उसके बाद उनको पांसो रुपे का टेस्ट वाला मेसेज भेशते हो ताकि यह पता कर सको कि उनका गुर्दा लीवर या फिर दिल तुमारे क्लाइन स मैच होता है यह नहीं है बिल्कुल टिक मैच होने के बाद हम उसे इंट्रिव्यू के लिए बुलाते हैं ठीक उसी तरह जैसे मकडी एक मक्की को लारच के जाल में नफसाती है अजर्ण इसना सब कुछ करने के बाद भी इसनी पेशरमी से आसर है अपने कीये पे जरा भी शर्मिन दाया पच्तावा नहीं हो रहा तुम्हें तुम लोगों पेयारी इसी हैडी मुझे पगड़ने से तुम्हें क्या लग रहे है तुमने बहुत बड़ा तीन मार लिया हम तुम्हारे से ओर्गन गेंग को पकड़ना ऐसा है जैसे समुंदर में से एक लोड़ा पानी निकानना अच्छा पहले ये बता ये बता तेरा बाप कौन है मारो मुझे मैं भी ये जाता हूँ कि तुम मुझे मार दो क्योंकि आग गर में जिन्दा पकड़ा गया न तो मेरा बॉस मेरे दोस्त मेरे रिष्टेदार मेरे घरवाले सब को मार देगा हूँ कौन है तुम्हारा बॉस और कौन-कौन लोग शामिल है तुम्हारी गंदे में इसका जवाब आप मेरे मुझे कभी सुननी पाओगे एससे पी साहब यहाँ बॉस एक बुरी खबर है हमारे औरगन गैंग वाली आप सी आडी वालों ने बंद कर दी है मगर इससे पहले रनवी सी आडी वालों के हाथ लग पाता उसने अपनी जान दे दी सी आडी वालों ने हमारी हजार में से एक आँख बंद कर भी दी तो क्या वो एक आँख बंद करेंगे तो उसके जवाब में हम सव आँखें और खोलेंगे अब आएगा मज़ा खेल का